आज हम लोग सेल्फ कॉंपिटेंस के बारे में बात करेंगे कैसे सेल्फ कॉंफिदेंस को डबलब करें कैसे उसको सस्टेंड करें मैं हूँ अर्पित इस वीडियो को लाज तक जहूर देखेगा और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजेगा शेयर कीजिगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिगा चलिए स्टार्ट करते हैं कि फ्रेंट करते हैं लाइव में किसी भी काम को करने के बात शक्राइब उस काम के लिए को सतु हुआ करना वहाइ évidemment Life is not a problem to be solved. Life is a game to be played. इस बात को आपको समझना है. मतलब कि life को ऐसी problem नहीं है. जिसको हमें solution करना है, जिसको solve करना है. लाइफ को अगर अगर आप as a play, as a game के तरह enjoy करना चार्ट करने के तो अपने आप भी सब चीज़े solve होने लग जाती है. फिर self-confidence को develop करने का मेरे इसाब से 3 pillars होते हैं. उन pillars के हम बात करते हैं, जिसमें सबसे पहला pillar जो मुझे समझ में आता है, वो है passion. किसी भी काम को करने के लिए passion का होना बहुत ज़रूरी है, वल्लिक कोई भी काम आप करने जाते हो, उसके लिए आपका passion बहुत ज़रूरी है. लेकिन passion क्या है? पैशन यह नहीं है कि आपने कोई काम इसने शुरू कर दिया क्योंकि आपको उसका पसंद है, मतलब कि काम करना आपको पसंद नहीं है, लेकिन उसके जो आटकम आने वाला है, मैं सीधे color पे खाहूं कि उससे जो पैसा आने वाला है, वो आपको पसंद है, पैसे आको तो आपको क्या गरना है कि उस काम के अंदर आपको इतना इंट्रेस्स पैदा कर देना है उस काम में इतना अच्छाईयों को ढूंद लेना है कि आपका पैशन बन जाए हो जब आपने काम कर दो आपने काम कर लागलता है कि आपको अच्छा लगता है ग謹 super passionate की deso तक आप उस काम को रुची से नहीं करोंगे आपका पैशन बनने वाला है ऊससे अपका self-confidence omnipa modulation is not for препosण व्योजज मतलब के passion का मतलब कुछ जीतना नहीं है, passion का मतलब है अपने आपको discover करना कि आपको क्या पसंद है, क्या करना पसंद है, किसमें आपको success मिलेगी, यह आपको self-analyze करके और फिर काम करना है, दूसरा जो pillar है वो है practice, देखे फिर इस आपने passion तो select कर लिया कि आजी थी कि यह मे अगर आप practice नहीं करते हैं, तो अच्छे से अच्छे batsman को खराब से खराब baller भी out कर सकता है, क्योंकि उसकी practice सची नहीं थी, उस particular baller के लिए या उस particular काम के लिए आपकी practice पूरी नहीं है, अब practice क्या है, practice सही way में, सही इंसान के थूर होनी चाहिए, मतलब कि जो इंसान उ आपको सिफ dialogue पर dialogue दे जा रहा है, आपको सिफ समझा रहा है, लेकिन उसको उस काम के बारे में कुछ ही पता ही नहीं है, ऐसे इंसान से आपको सीखना नहीं है, अब सीखने के लिए उस इंसान का आपके साथ में होना या पास में होना जरूरी नहीं है, for example, आपको cricket सीखना wider एक्टिंग सीखनी है तो एक्टिंग सीखने के लिए किसी बूजान झाले के तूरू किसी वीडियो के उसको एनलाइज करते में इसको ज़स कर सकतेयvation उससे सीख सकते ओती सफॉर्य सही नहीं ज़ exports यही यह नहीं से उना बूंड़ करनी है apan दो सभीनेआ whispering persistence यह मैं कहूงगा आपको की कन्सिस्टेन्स मतलब कि नीचैनर को शुक्रिटी नेशे और टी बहुत है कि आपको का ठीचिन कर लिया कि प्राक्टीम कर्लेम है। पहली बॉल पर आउट हो जाओ या फिर इसको आपने एक्टिंग आपका पैशन है एक्टिंग आपने बहुत अच्छी सीख लिया है आपने उसको बहुत जादा प्रैक्टिस कर लिये लेकिन कोई भी डिरेक्टर आपको मूवी देगा या नहीं देगा यह आपके हाथ में द अर आपको फॉर ऋग्साँपल पर ही अटेइंवि सुक्सेस मिल भी जाती है तो भी आपको रुखना नहीं है डेली स्वेः करनी है क्योंकि बहुत बहुत देड़ देर में लिखन बदलने के लिए में बहुत सारे एक्शामपल क्रिकेट में अगर एक्जामपल लेका उता ज़ीने हैं प्रीटिस कम रही है यही एक छोटी से पॉइंत है जो कि मैं आप साथ शेयर कर रहा हूं अगर वीडियो अच्छा लगाऊ बाते आपको पसंद आई हो तो पीलीज वीडियो को लाइक की आई भी जिएगा प्रेंज के साथ शेयर कीजिएगा